नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का अभिनंदन है एनडीसी निःशुल्क क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। तो आज हमारी जो क्लास है वो 29 है। कई बार कल क्लास नहीं हुई थी, कई बार बीच में कुछ ना कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स आ जाती है जिससे नहीं होती। तो याद रखें ये क्लासेस आपके लिए बहुत कीमती है और मैं जहां तक समझता हूं आप में से बहुत से साथी जो है वो नियमित क्लासेस ले रहे होंगे और इससे उनकी नियमितता भी बनी होगी कि चलो एक क्लास ले लेते हैं। क्योंकि कल जो आपके Telegram चैनल पे जो मैंने सूचना डाली कि टुडेज क्लास ऑफ, तो आपके जो सिंबल थे रोने वाले, उससे ये लगता है कि कहीं ना कहीं आप चाहते हैं कि सर क्लास एक दिन भी मिस ना हो। तो मुझे अच्छा लगा ये देखकर। और रियल में आपको बताऊं, देखिए आप ये भी सोच सकते हैं, आप जानते भी हैं कि वैकेंसी आने के बाद तो हज़ारों यूट्यूब चैनल पर जो हैं वो कोई ऑब्जेक्टिव करवाएगा, कोई कोर्स का वीडियो डालेंगे बड़े शानदार शानदार, लेकिन ऑफ सीज़न, समझ रहे हो आप बात, जब वैकेंसी दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रही है, आस है कि बहुत जल्द अच्छी वैकेंसी आएगी, इस टाइम में भी आप लोगों के साथ नियमित जुड़े हुए हैं और लगातार आपको जो है वो तैयारी से हटने नहीं दे रहे। ये अगर मानो तो माँ गंगा हूँ, ना मानो तो बहता पानी की तरह, ये वो मेहनत है जिसे आप मानो तो आपके लिए बहुत बड़ी, एक तरह से आपके लिए बहुत बड़ा वरदान है। मैं ये नहीं चाहता कि आप मेरी तारीफ करो, लेकिन ये चीज़ अच्छी है कि इस समय में आपको हम ऐसी क्लासेस दे रहे हैं जो यकीनन फायदेमंद है। जैसे बहुत से साथी बोलते हैं, जब हम महामैराथन करवाते हैं ना 5-5 6-6 घंटे क्लास, तो बोलते हैं कि परीक्षा से 7 दिन पहले हम मैराथन करा रहे हो, इससे अच्छा ये ऐसी क्लासेस आप पहले ही दे देते तो क्या जाता है, आप लोग है ना सिर्फ वीडियोस के व्यूज़ बढ़ा रहे हो। इस प्रकार के कुछ बच्चे बोलते हैं कमेंट्स में। आज देखिए अच्छी अच्छी क्लासेस दे रहे हैं, लेकिन क्या आप में से कोई पढ़ रहा है क्या? नहीं पढ़ पा रहा ना। तो यही जो चीज़ है वो देखने लायक है कि आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा, आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा इन क्लासेस के लिए, है ना। चलिए, तो क्लास नंबर 29 पढ़े वैसे हमने पढ़ा जैसे, तो हमने द्विवेदी काल की जो परिस्थितियां वगैरह पढ़ी थी। आज हम दोस्तों पढ़ेंगे महावीर प्रसाद द्विवेदी। यहां से हम वो पढ़ने जा रहे हैं जहां से प्रश्न हर पेज से प्रश्न निकल सकता है, ठीक है। सबसे पहले महावीर प्रसाद द्विवेदी के जन्म के बारे में बात करें तो रायबरेली में इनका जन्म हुआ था 1864 ईस्वी में। और रायबरेली का जो दौलतपुर एक जगह है, दौलतपुर, ये इनका एग्जैक्ट स्थान है जहां पर इनका जन्म हुआ था। इनका उपनाम है भुजंग भूषण भट्टाचार्य। भुजंग भूषण भट्टाचार्य ये इनका उपनाम है, इस नाम से भी ये जाने जाते हैं। अब मैं बताऊंगा ये नाम इन्होंने कहां प्रयुक्त किया था और ये नाम क्यों इंपॉर्टेंट है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। इन्हें भारत के महान शिल्पी कहा जाता है। भारत के नहीं, भाषा के महान शिल्पी है। और क्यों ना हो भाषा के महान शिल्पी? आप जानते हैं, मैं बोलता हूं कि भारतेंदु युग में तो सिर्फ गद्य पर जो है वो काम किया गया था, लेकिन सुव्यवस्थित गद्य नहीं था। लेकिन यहां इन्होंने गद्य पद्य दोनों को इतना सुव्यवस्थित कर दिया कि जो आज हम पढ़ रहे हैं वो यही गद्य है जिसके निर्माणकर्ता, जिसके प्रवर्तक, जिसके जो मतलब शिल्पी हैं वो मैथिली शरण महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। ये सुकवि हैं, बिल्कुल इनको एक अच्छा कवि कहा जाता है, इनको सुकवि की उपाधि है। वहां पर हमने भारतेंदु काल में भी सुकवि की उपाधि पढ़ी थी, इनको भी सुकवि कहा जाता है। किंकर, किंकर आप सोचोगे ये क्या है सर? देखो किंकर का अर्थ होता है दास, है ना, या सेवक। वैसे तो किंकर का शाब्दिक अर्थ होता है दास या सेवक। ये अपने आप को साहित्य के दास मानते हैं, भाषा के दास मानते हैं स्वयं को, है ना। साहित्य और भाषा के दास है, तभी तो इन्होंने एक तरह से भाषा की सेवा, सेवक बनकर भाषा की सेवा की है। आधुनिक कवियों के निर्माता, ये साहब कवि नहीं हैं, ये तो पोइट मेकर हैं, कवि निर्माता हैं। मैथिली शरण हरियोध जैसे कवियों को, बहुत से आगे और भी कवि हैं, उन कवियों को अगर आप आज पढ़ रहे हो और उनकी जो डिमांड है भारत में उनकी रचनाओं की, और जो इतना अच्छा साहित्य जो उन्होंने लिखा है, उसका श्रेय इन्हीं शख्स को जाता है, इन्हीं महाशय को जाता है। नाम ही इनका महावीर है, महावीर प्रसाद द्विवेदी। राहुल सांकृत्यायन ने इनको कहा है चतुर्माली। लिखने में जितने चतुर ये थे, तर्क कुशल जितने ये थे, उतना आपको हिंदी साहित्य में और कोई इतना तर्क कुशल मिलेगा नहीं। बहुत अच्छे अच्छे भी कवि होते हैं, है ना। तो राहुल सांकृत्यायन जो है वो चतुर्माली, इन राहुल सांकृत्यायन इनको क्या कहा है? चतुर्माली कहा है। अब आपको याद नहीं रहेगा पेपर में सपोज that, तो आप दिमाग में एक चीज बिठा लो कि राहुल बहुत चतुर है। मुझे पता है मैंने ये बात राहुल के पक्ष में कही है या विपक्ष में कही है, मैं नहीं जानता। इसे राजनीति से बिल्कुल मत जोड़ना, मैं बिल्कुल मना कर रहा हूं, राजनीति से बिल्कुल मत जोड़ना, बाकी आप सब समझदार हैं। राहुल बहुत चतुर है, ठीक है। अब आपको याद रहेगा कि राहुल सांकृत्यायन ने चतुर्माली कहा था। मैंने राजनीति से नहीं जोड़ी, आपके दिमाग में जो चल रहा है ना वो उससे वो गलत बात है, ये नहीं चलना चाहिए, ठीक है। हिंदी के पहले व्यवस्थित संपादक, हिंदी के पहले व्यवस्थित संपादक हैं, बिल्कुल जैसे कि महान शिल्पी हैं, हिंदी के पहले व्यवस्थित रूप से हिंदी को जो है लाने वाले यही हैं व्यवस्थित संपादक। हिंदी में समालोचना को स्थापित करने वाले एमपीडी हैं। बिल्कुल हमने पढ़ा भी था ना, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन और बालकृष्ण भट्ट ने जो सीता स्वयं सॉरी तो वो है ना संयोगिता स्वयंवर, वहां से आलोचना विधा की शुरुआत करते हैं। लेकिन वहां पर भी हमने पढ़ा था कि रामचंद्र शुक्ल भी कहते हैं कि हिंदी समालोचना को जो एकदम व्यवस्थित रूप से स्थापित किया था ना, वो महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किया था। देखो अब जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं ना, वैसे वैसे थोड़ा थोड़ा 10-10% आपको लगेगा कि सर थोड़ा सा ऐसा लग रहा है हम भूलते जा रहे हैं, या थोड़ा कंफ्यूजन होता है, हमें पीछे पेज चेंज करके देखना पड़ता है कि वहां पे क्या लिखा हुआ था, ये सर क्या करें। बहुत बढ़िया समय है, इसी समय आपको ऐसा लग रहा है ना, तो आप पेज चेंज करने का आपके पास समय भी है। और इसी चीज के लिए अब मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा, लेकिन मैं आपको बता दूं, समय कई बार इसलिए भी देखो, शेर अगर अब फिर कह दोगे सर आपने अपनी तुलना शेर से कर ली, वो तुलना, शेर अगर दो कदम पीछे हटता है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो कायर है, बल्कि वो दुगनी तेजी से वार करता है। तो ये जो 2-4 दिन की लेट हो रही है ना, ये लेट नहीं है। अभी आप लोग भी जो थोड़े से सुस्त हो पढ़ने में, ठीक है, आपने नियमितता बनाने का प्रयास किया है, तो साहित्य का जो क्वेश्चंस है ना वो बहुत बढ़िया लेकर आऊंगा। अभी मेरा पूरा, आप सोचोगे सर लेट क्यों कर रहे हो आप, सर आपने इस दिन कहा था उस दिन कहा था। मैं आपको बताऊं, मेरे पास साहित्य के प्रश्नोत्तरी तैयार है, मेरे पास व्याकरण की प्रश्नोत्तरी भी तैयार है, मैं हिंदी व्याकरण के प्रश्नोत्तरी भी बहुत जल्द स्टार्ट करवाने वाला हूं, ऐसा ही वगैरह के लिए प्रश्नोत्तरी करवाऊंगा, क्योंकि जो क्लासेज हैं वो तो काफ़ी दे रखी है, और क्लासेज जो हैं वो आपको लेटेस्ट क्लासेज अगर लेना चाहोगे आप लोग तो आपको कल बहुत बढ़िया सूचना मिल जाएगी कि लेटेस्ट क्लासेज अगर आप लेना चाहते हो तो आप कहां पर लोगे, है ना। और बाकी आपको क्लासेस तो मेरी प्लेलिस्ट बना रखी है, वो भी आप देख सकते हो, प्रश्नोत्तरी करवाएंगे। पुरानी क्लासेस मत देखा करो, लेटेस्ट देखा करो, कुछ नया अपडेट होता है उसमें। चलिए, तो हिंदी में समालोचना को स्थापित करने का श्रेय एमपीडी है, और मैं बहुत जल्द प्रश्नोत्तरी लेकर आ जाऊंगा, ठीक है। एमपीडी यानी महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने छायावादी युग की कटु आलोचना की है, बिल्कुल। अब क्यों की है कटु आलोचना बताता हूं। आप जानते हैं कि ये इसमें हमने पीछे पढ़ा था अनुशासन धारा के कवि और अनुशासनहीन जिन्हें कहा गया, या यूं कहा गया कि जो अनुशासन धारा से बाहर के कवि थे, है ना, तो स्वच्छंदता की ओर चले, वो अनुशासन धारा में नहीं रह पाए थे। तो ऑब्वियसली महावीर प्रसाद द्विवेदी ने एक ग्रुप बनाया, Whatsapp ग्रुप बनाया, बोला मेरे ग्रुप में जुड़िए और मैं जैसे मैं बताता हूँ उस टाइप से कविताएं लिखिए, मैं करेक्शन वगैरह करूंगा, है ना। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी बोला कि क्यों तुम्हारे Whatsapp ग्रुप में क्यों जुड़े, हम तो अपना एक अलग Whatsapp ग्रुप बनाएंगे जिसका नाम रखेंगे स्वच्छंदतावाद। तो अब उन्होंने अपने ग्रुप में क्या कर दिया, स्वच्छंदतावाद का विरोध करना शुरू कर दिया। बोला स्वच्छंदतावादी बेकार हैं, ये हैं। वही स्वच्छंदतावाद आगे चल के क्या बनता है, छायावादी बनता है। छायावादी युग, जो छायावाद है वही छायावाद कहलाता है। तो एमपीडी ने छायावाद की कटु आलोचना की है। एमपीडी ने साहित्य को ज्ञान राशि का संचित कोष कहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट परिभाषा है, याद रखना। जब मैं आपसे प्रश्न पूछूंगा ना, जब मैं प्रश्नोत्तरी बनाऊंगा तो मैं इसी पर फोकस करूंगा, अपने नोट्स पर ही। और जैसे ही मैं आपको Telegram चैनल पर सुबह सूचना दे दूंगा आज आदिकाल का टेस्ट है शाम को, तो उस वक्त एक बात ईमानदारी से याद करना, तुम्हें तुम्हारे जीवन में सबसे कीमती जो इंसान है, चाहे तुम्हारे माता हैं, पिता हैं, तुम्हारे जो पति हैं, तुम्हारी पत्नी हैं, या फिर तुम्हारे बहन हैं, भाई हैं, XYZ, उसकी कसम है, जिस दिन मैं टेस्ट लूंगा Telegram चैनल पे डालूंगा कि भाई आज पढ़ लें, तो आपको शाम तक क्या करना है, मैं ये नहीं कहूंगा याद करके आना, आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको ये जो मेरे नोट्स आपने प्रिंट निकलवा रखे हैं, है ना, टेस्ट सीरीज का मैंने आपको बता ही रखा है, वहां से आप नोट्स जो है ना वो सारे पढ़ लेना।
बस एक रिवीजन लगा के आ जाना। उसमें क्या होगा, जैसे मान लो 40 से 50 क्वेश्चन का टेस्ट होगा, एक अनुमान बता रहा हूं, तो उसमें आपको यूं मिलेगा कि भाई 35 से 40 क्वेश्चन जो होंगे वो एग्जैक्ट नोट्स में से आ जाएंगे। अब बात आएगी 5 से 10 क्वेश्चन की, तो सर ये कहां से हो गए? हो सकता है ये थोड़े से एक्स्ट्रा हो, इसके अलावा भी अगर कोई चीज छूट जाती है तो मैं वो क्वेश्चन में ऐड करने का प्रयास करूंगा, ताकि आपका वो 5% जो है, क्योंकि मैंने आपसे कहा ना कि हम जब तैयारी करते हैं तो इस प्रकार से करते हैं ताकि सबको समेट लें, लेकिन कोई चीजें यहाँ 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 है वो इस मान लो अपनी तैयारी में शामिल नहीं हुई तो हम वो क्वेश्चन में शामिल कर लेंगे, जिससे क्या है कि हम चूके नहीं। तो इस प्रकार से मेरा प्रयास यही रहेगा कि आपको बेस्ट तैयारी करवा पाऊं। तो एमपीडी ने साहित्य को ज्ञान राशि का संचित कोष कहकर पुकारा है, इसे याद रखना। आधुनिक काल में जो गद्य और पद्य है उसके परिमार्जन कर्ता भी जो हैं वो कौन माने जाते हैं? एमपीडी माने जाते हैं। इनके कुछ मौलिक पद्य है, चलिए आपको ट्रिक से मौलिक पद्य याद करवाते हैं, आप भी क्या याद करोगे। काव्य मंजूषा, सुमन, सुमन रचनाएं या कोमा होगी, कान्य कुब्ज, ये कोमा गलत लगा दी, कान्य कुब्ज एक साथ में, अबला विलाप, संपत्ति शास्त्र, महिला मोद, कविता विलाप, नागरी तेरी यह दशा, दंसा नहीं है, इसको भी करेक्शन कर लेना, दशा है, ठीक है। तो ये रचनाएं, अब आप इसको यूं याद रख सकते हो, मंजू और सुमन, मंजू और सुमन दो बहनें थी, दोनों जो हैं वो कन्याएं थी, दोनों अबलाएं थी, है ना, और हर वक्त संपत्ति के लिए जो है वो क्या करती रहती थी, दोनों अबलाएं थी और दोनों महिलाएं भी थी, दोनों कन्याएं थी, दोनों अबलाएं थी, दोनों महिलाएं थी, संपत्ति के लिए हर वक्त विलाप करती रहती थी, होय रुपयो हाय रुपयो, कांठा रुपये नीचे दब भी जाने, है ना। तो संपत्ति विलाप करती रहती थी। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी ने पूछ लिया, नागरी तेरी यह दशा, रुपये वास्ते तू इया मरे, तन शर्म आनी चाहिए, तो नागरी तेरी यह दशा। अब कितना इजी याद हो गया, टेंशन लेने का है ही नहीं। रट्टो और रट्टो काव्य मंजूषा, काव्य मंजूषा, काव्य किस लिए रटनी? मंजू और सुमन दो बहनें थी, दोनों कन्याएं थी, दोनों अबलाएं थी, दोनों महिलाएं थी, संपत्ति के लिए विलाप करती रहती थी। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कह दिया नागरी तेरी यह दशा, अल्लो सा खत्म काम, रुकनो ही कोनी अपन। कुमार संभव सार, ऋतु तरंगिणी, गंगा लहरी, ये तीन इनकी रचना है, अनुदित रचनाएं हैं, कुमार संभव सार, ऋतु तरंगिणी और गंगा लहरी। इसको याद कर लेना क्योंकि ये रचना थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट, मैं जो इंपॉर्टेंट लिख देता हूं ना, तो मातेश्वरी की कृपा है, भगवती मातेश्वरी की कृपा है कि वो रचना पेपर में आने के लायक बन जाती है। ये आशीर्वाद है मेरे पे, यूं मान लो। गंगा लहरी मेरा ऐसा बहुत बार जो है, मेरे गुरु पर भी आशीर्वाद था, यूं समझ लीजिए। मेरे गुरु जो थे थे नहीं हैं, वो उनके पे जब उनसे हम पढ़ते थे तो वो भी कहते थे कि भाई ये इंपॉर्टेंट है, पेपर में आने लायक लगेगा, और वास्तव में ऐसा होता था कि वो पेपर में आता था। तो मुझे उन पर विश्वास था। ये नोट्स जो मेकिंग पैटर्न आप देख रहे हो ना, कि मतलब सारा साहित्य समेट लिया शॉर्ट नोट्स में, तो ये भी मैंने अपने गुरु से ही सीखा है, है ना। तो गुरु वो जीके के थे, लेकिन मैंने वो चीज़ हिंदी में अप्लाई कर ली। चलिए, प्रसिद्ध लेख, क्या हिंदी नाम की कोई भाषा नहीं, इनका एक प्रसिद्ध लेख है कि भाई आप हिंदी के इतने जो है विरोधी हो, क्या हिंदी नाम की कोई भाषा ही नहीं है क्या, है ना। एक इनका संस्मरण है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सभा की सत्यता, याद रखना ये भी इंपॉर्टेंट है। जैसे सुमित्रा नंदन पंत की एक कहानी है शायद पान वाला, है कि नहीं है, बड़ी इंपॉर्टेंट कहानी है, आती नहीं पेपर में कभी, पर है इंपॉर्टेंट, है ना। इंपॉर्टेंट होना अलग चीज है, पेपर में आने लायक अलग चीज होती है। ये क्या है, इंपॉर्टेंट है, पेपर में आने लायक नहीं है, क्योंकि संस्मरण जब पूछे जाएंगे तो इनकी बारी नहीं आएगी, ये तो यहीं पर जो आ जाएंगे या कोई थ्योरिकल प्रश्न होगा वहीं आ जाएंगे। नगेंद्र कहते हैं इनके अनुसार इनके काव्य का सबसे बड़ा गुण क्या है, इनका काव्य सरलता। इस पर मैं आपको बताऊं, मैंने पढ़ा है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, वो कहते थे कि आप जो साहित्य, जो काव्य लेखन कर रहे हो ना, वो सरल भाषा में करो, वो सरल भाषा में करो, और सरल भाषा में इसलिए करो ताकि वो जनता तक जो है वो पहुंचे, जनता उसे पढ़े, समझे और उस पर अमल करे। तो आप सरल साहित्य, असलियत जो है वो लिखो। इन्होंने कहा कि ये यमुना नदी के किनारे नायक बैठा है, नायिका बैठी है, नायक नायिका को देखकर हर्षित हो रहा है, फूल झर रहे हैं, बादल आ रहे हैं, मोर पपिया बोल रहे हैं, ये समय अब चला गया, ये समय चला गया। साहित्य केवल अब मनोरंजन की वस्तु नहीं है, बल्कि मनोरंजन करवाइए, किंतु मनोरंजन के साथ साथ उपदेश परक होना चाहिए। इस बात का भी इन्होंने समर्थन किया। तो साहित्य में जो वास्तविकता है उसको लिखो। और जोश, साहित्य पढ़कर जोश से यहां तात्पर्य परिवर्तन आना चाहिए, वो अपने में कुछ परिवर्तन लाना चाहिए, ये होना चाहिए। तो नगेंद्र कहते हैं कि इनके अनुसार इनके काव्य का सबसे बड़ा गुण है सरलता, असलियत और जोश। इनका एक निबंध है साहित्य सीकर और एक म्युनिसिपालिटी के कारण में। ये क्या है, ये पेपर में आने लायक इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में आने के लायक इंपॉर्टेंट है, ये याद करने के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अभी हमने क्या पढ़ के आए, मंजू और सुमन दो बहनें थी, दोनों कन्याएं थी, दोनों अबलाएं थी और संपत्ति के लिए विलाप करती रहती थी। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा नागरी तेरी यह दशा, ठीक है ना। चलिए, रसज्ञ रंजन, एमपीडी के स्वयं के निबंधों का संग्रह। अब ये पेपर में नहीं आएगा तो क्या आएगा भैया, आप बताओ। रसज्ञ रंजन एमपीडी के स्वयं के जो निबंध हैं वो किस नाम से संकलित किए गए हैं? रसज्ञ रंजन। वनिता, इसके अलावा इनकी देखिए मेघदूत है, वनिता विलास है, साहित्य संदर्भ है, ये उनकी कुछ रचनाएं और भी है। अब बात आता है इनकी निबंध जो है वो व्यास शैली में लिखे गए। अब दिमाग आती है व्यास शैली। एक होता है निबंध होता है समास शैली और एक होती है व्यास शैली।
अब मैं आपको बताता हूं, पहले व्यास शैली बताऊंगा, आप समास शैली समझ जाओगे। आपने पढ़ा होगा कि ये निबंध व्यास शैली में लिखे गए हैं, ये निबंध इस शैली में लिखे गए, कई शैलियां होती है, है ना। व्यास शैली में क्या होता है, पहले किसी भी विषय का जो भावात्मक विश्लेषण होता है, मतलब बहुत विस्तार से भावात्मक विश्लेषण होता है, फिर उस सारे मैटर को जो है वो एक सूत्र में पिरो दिया जाता है, मतलब उसको क्या कर दिया जाता है, संक्षिप्त कर दिया जाता है। उस सूत्र को क्या मतलब उस पूरे विस्तार को जो है वो एकदम से संक्षिप्त कर दिया जाता है। तो इनके जो निबंध हैं, इनके जो निबंध है वो पहले विस्तृत हैं, बाद में उनको क्या कर दिया, उपसंहार के रूप में संकलित कर दिया। समास शैली उल्टी है, पहले कोई शॉर्ट पल्लवन की तरह है और बाद में उसकी क्या कर दी, व्याख्या कर दी। तो ये समास शैली व्यास शैली का यही मतलब होता है, पहले व्यास शैली मतलब पहले विस्तृत, बाद में संक्षिप्त किया गया है उस विषय को, ठीक है। संपूर्ण साहित्य एमपीडी की रचनावली के 15 खंडों में, अब हमें याद करना पड़ेगा तो मरवा देंगे ना, ये 15 खंडों में, ये 50 खंडों में, है ना। तो ये भी एक थोड़ा सा क्लिष्ट चीज है कि भाई इस महावीर प्रसाद रचना, ये जो द्विवेदी की रचनावली 15 खंडों में, तो कैसे याद करें सर हम। चलो देखते हैं, महावीर क्या है, प्रसाद और रचनावली। चलो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ये तो 12 ही हुई। तो अब 12 क्यों सर, आप कुछ भूल गए, ये लीजिए 13 14 15, समझे बात को। महावीर प्रसाद द्विवेदी रचनावली, इस पूरे में 15 वर्ण हैं और इसी के साथ आप समझ सकते हैं कि 15 वर्णों में जो मतलब 15 खंडों में महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचनावली है। इनके गद्य रचनाओं में तीनों शैलियां हैं, मतलब गद्य जो लेखन है उसके लिए तीन शैलियां देखने को मिलती। व्यंग्यात्मक आप समझ सकते हैं कि उसमें व्यंग्य के द्वारा जो है मतलब किसी पर, किसी सब्जेक्ट पर, किसी मुद्दे पर व्यंग्य किया जाता है, ठीक है। आलोचनात्मक शैली जिसमें उस विषय की आलोचना तो होती है, है ना, उसके गुण दोषों के बारे में चर्चा। गवेषणात्मक शैली और होती है। अब बोलेंगे सर ये गवेषणात्मक शैली क्या होती है? भाई गवेषणात्मक शैली को आप, मैं इसको दूसरा नाम देते ही आप सब समझ जाओगे, अनुसंधान परक, मतलब उस चीज का पोस्टमार्टम किया जाता है, उस विषय का क्या किया जाता है, पोस्टमार्टम किया जाता है, अनुसंधान परक शैली। आप साहित्य इतिहास लेखन में भी इस प्रकार की वैज्ञानिक पद्धति का जो है ना प्रयोग किया गया था ना, उस टाइप से ये गवेषणा मतलब गो प्लस एषणा, ठीक है ना। खैर मैं ज्यादा डीप नहीं ले जाऊंगा आपको। अनुसंधान परक शैली होती है। हिंदी नवजागरण और महावीर प्रसाद द्विवेदी नाम से एक बहुत बड़ा लेख जो है रामविलास शर्मा ने लिखा था, ये पेपर में आने लायक है।
क्योंकि हम साथ में भाई NET, SET, second grade, first grade, PGT, TGT, KVS, UPPSC, MPPSC, हम सब जो एग्ज़ाम है पूरे भारत में होने वाले हिंदी एग्ज़ाम जो है उन एग्ज़ाम्स को साथ में लेकर चल रहे हैं। सबसे बड़ी बात हमारी ये है, उन सभी एग्ज़ाम्स को साथ में लेकर चल रहे हैं। और इसी कारण से जो हैं ये मान के चलिए आप लोग कि साहित्य में कुछ छूट न जाए, मेरा पूरा ये प्रयास है, ठीक है। अब आगे, हाँ, अब देखो यहाँ पर महावीर प्रसाद द्विवेदी के बारे में दो चार चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। महावीर प्रसाद द्विवेदी के बारे में वैसे तो कुछ नहीं है, मैंने सारा कुछ बता दिया आपको, फिर भी देख लेता हूँ मैंने कुछ एक्स्ट्रा लिखा हो तो। काव्य मंजूषा सुमन वगैरह ये हो गया, कविता कलाप, ठीक है। हाँ, एक दो चीज़ आपको बता देता हूँ। जैसे ये संपत्ति शास्त्र जो रचना है इनकी, कहाँ गई, ये रही, ये आप देख सकते हैं संपत्ति शास्त्र जो इनकी रचना है, ये संपत्ति शास्त्र रचना भारत के आर्थिक, इस संपत्ति शास्त्र, इसका नाम तो क्या है संपत्ति शास्त्र, और नाम के अनुरूप इसमें भारत के आर्थिक और राजनीतिक चरित्र का वर्णन किया गया है, है ना, या जो उस वक्त का आर्थिक और राजनीतिक यथार्थ था उसका चित्रण है। तो ये इंपॉर्टेंट रचना हो जाती है। एक मैंने जो पढ़ते समय एक चीज नोट्स में और ऐड की है, वो मैं आपको यहाँ ऐड करवा देना चाहता हूँ। एक इनकी बहुत प्रसिद्ध कविता है जिसका नाम है सरगो नरक ठिकाना नहीं। क्या है? सरगो नरक ठिकाना नहीं। लिख लेना, सरगो नरक, जो सरगो नरक ठिकाना, ठिकाना नहीं, है ना, सरगो नरक ठिकाना नहीं, ये इनकी बहुत प्रसिद्ध कविता है, सरगो नरक ठिकाना नहीं। समझ गए बात आप? तो ये आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। इसके बाद इनमें ऐसा कुछ नहीं बचता। अब आते हैं शायद पूरे भारत के फेवरेट कवियों में से एक, मैथिली शरण गुप्त। रामधारी सिंह दिनकर की तरह, बल्कि रामधारी सिंह दिनकर इनकी तरह थे। मैथिली शरण गुप्त जो हैं, इनका जन्म 86 चीरगांव झांसी, 86 झांसी में हुआ था। कब हुआ था? 86 झांसी, 86 झांसी, 86 झांसी, 86 झांसी, 86 झांसी, एलो सयाद। इनको मिथिलादीप नंदिनी शरण नाम, इनका मूल नाम था मिथिलादीप नंदिनी। आप सोचोगे सर आपने महावीर प्रसाद द्विवेदी का जो वो उपनाम बताया था भुजंग भूषण भट्टाचार्य, उस नाम का क्या हुआ? तो मैं आपको बताऊंगा, वो नाम अब आएगा, उस नाम का जिक्र यहां होगा इस चैप्टर में, यानी मैथिली शरण गुप्त के चैप्टर में। तो मिथिलादीप नंदिनी शरण इनका मूल नाम था, ये मैथिली शरण गुप्त के नाम से जाने जाते हैं। स्वयं को इन्होंने कौटुंबिक कवि मात्र कहा था। तो पहले तो ये याद होना चाहिए कि कौटुंबिक कवि मात्र किसे, किस कवि को कहा जाता है, नंबर एक। दूसरा आपको ये याद होना चाहिए कि किसने कहा था, तो उन्होंने खुद को ही कहा था, है ना। तो ये किसी का वेट थोड़ी करते कि कोई मुझे आके कौटुंबिक कवि मात्र कहे, मैं तो खुद को ही कह लूंगा।
1936 इन्होंने, आप जानते हैं 1912 में भारत भारती लिखी थी। भारत भारती ये रचना भारत में या इनकी प्रसिद्धि का सबसे बड़ा कारण थी, जो जन जन तक पहुंची थी, जिसने जन जन में राष्ट्रीयता की भावना फैलाने का जो काम किया। और इसी रचना के फलस्वरूप जो है भारत भारती के कारण ही महात्मा गांधी ने इनको राष्ट्र कवि की उपाधि से संबोधित किया। इन्हें रसिकेंद्र भी कहा जाता था। क्यों कहा जाता था? क्योंकि प्रारंभ में ये क्या जो कविताएं थे वो कहीं ना कहीं ब्रज भाषा में लिखते थे, ब्रज भाषा में लिखते थे। यमुना नदीर वही नायक वही नायिका, है ना सारा। इनका दूसरा एक अन्य नाम और था, ये दद्दा नाम से भी जाने जाते थे। ये दद्दा थे, सब कवियों के दद्दा थे मैथिली शरण गुप्त। इनका सबसे प्रिय छंद था हरि गीतिका, हरि गीतिका, हरि गीतिका, गीतिका हरि गीतिका, है ना। तो हरि गीतिका छंद का बादशाह कहा जाता था। वासुदेव शरण अग्रवाल, उन्होंने इनको युग कवि नाम से संबोधित किया, यानी ऐसे कवि एक युग में एक ही आता है, तो वासुदेव शरण अग्रवाल को अपने युग का एकमात्र कवि यानी युग कवि कहकर पुकारा है वासुदेव शरण अग्रवाल ने। गणपति चंद्र इनको कहते हैं आधुनिक तुलसी। गणपति चंद्र गुप्त की एक खास बात मुझे नजर आती है, भारतेंदु काल आया तो बोला आदर्शवादी मुक्तक गीति काव्य परंपरा, द्विवेदी आया तो बोला आदर्शवादी प्रबंध गीति काव्य परंपरा। इस प्रकार से बहुत बढ़िया कहते हैं। इनको बोल दिया आधुनिक तुलसी, क्यों? क्योंकि उन्होंने साकेत लिखा, साकेत लिखा। आगे हरियोद आएगा तो बोल देंगे तू आधुनिक सूरदास है, क्योंकि उन्होंने प्रिय प्रवास लिखा, है ना। तो बड़े अच्छे गए गणपति चंद्रगुप्त आधुनिक तुलसी। महावीर प्रसाद द्विवेदी इनके काव्य गुरु थे। मैथिली शरण गुप्त के जो काव्य गुरु हैं वो हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी। समझ गए बात आप? याद होना चाहिए, अगर याद नहीं होगा तो आप यूं मान लीजिए कि मजा नहीं आएगा। याद होना बहुत जरूरी है, ठीक है। इनकी एक प्रसिद्ध पंक्ति है और वो पंक्ति स्वाभाविक भी है क्योंकि पहले ये ब्रज भाषा में लिखते थे और एक बार इन्होंने सरस्वती पत्रिका के लिए अपनी कविता भेजी महावीर प्रसाद द्विवेदी के पास, तो उन्होंने यही कहा कि अब रसिकेंद्र बनने का जमाना चला गया, थोड़ा यथार्थ का वर्णन भी करो। तो कहीं ना कहीं महावीर का प्रसाद मिला। तो ये कहते हैं कि करते तुलसीदास भी कैसे मानस नाद, क्योंकि कहा जाता है रामचरितमानस जो तुलसीदास जी ने लिखी थी वो हनुमान जी की प्रेरणा से लिखी थी, हनुमान जी की प्रेरणा से लिखी थी, है ना। वो एक काव्य चित्रकूट के घाट पर भई संतन की भीड़ और तुलसीदास चंदन घिसे तिलक करे रघुवीर, है ना। तो ये बहुत बढ़िया पंक्तियां हैं। तो करते तुलसीदास भी कैसे मानस नाद, मानस की ध्वनि जो है वो तुलसीदास के दिमाग में कहां से आती। महावीर का यदि मिलता उन्हें मिलता नहीं प्रसाद। तो सेम ये कहते हैं अगर मैंने अच्छी रचना लिखी है तो इसका श्रेय जाता है किसको, महावीर प्रसाद द्विवेदी को। जैसे ही रामचरितमानस का श्रेय जाता है किसको, हनुमान जी महाराज को जाता है। तो गुप्त जी की खड़ी बोली की पहली कविता जो है वो है हेमंत। आप जानते हैं, अब आप बताओ, हम पढ़ के आए हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी की कौन सी, हे कवित, हे कवित नाम से थी, इनकी है हेमंत, 1905 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी सरस्वती पत्रिका में। इसमें सरस्वती पत्रिका में। गुप्त, जो अपने गुप्त जी हैं, ये पहले वैश्योपारक पत्र में अपनी कविताएं छपवाते थे, बाद में रसिकेंद्र उपनाम से इन्होंने क्या भेजी थी, ब्रज भाषा में लिखी गई कविता सरस्वती में छापने के लिए भेजी थी, किंतु सरस्वती में इनको नहीं छापा गया, सरस्वती में इनको नहीं छापा गया। कुछ कहते हैं कि काट छांट के बाद छाप दिया गया था। ठीक है, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा है कि हम बोलचाल की भाषा में कविताएं, फिर इनको मतलब क्या पत्र लिख के भेजा, बोला हम बोलचाल की भाषा में कविताएं छापते हैं, अब रसिकेंद्र बनने का जमाना जो है वो लद गया है, अब रसिकेंद्र बनने का जमाना लद गया है। MSG यानी मैथिली शरण गुप्त ने माइकल मधुसूदन की रचनाओं का अनुवाद किस नाम से किया? मधुप नाम से। जो माइकल मधु, इन पर है ना ये मैथिली शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त ही थे क्या? नहीं, महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी पर अगर आपसे प्रश्न कभी पूछा जाए ना कि ये किससे प्रभावित थे, तो ये तो मराठी साहित्य से प्रभावित थे। इनके काव्य में थोड़ा मराठी साहित्य का पुट आता है। और एक ये शायद रिचर्ड्स की कविताओं से भी प्रभावित थे। वर्ड्सवर्थ नहीं है, शायद रिचर्ड्स होना चाहिए मेरे ख्याल से, जहां तक मुझे याद नहीं है, अब काफी समय हो गया, रिचर्ड्स या फिर ऐसा कुछ है। ठीक है, तो माइकल मधुसूदन की रचनाओं, माइकल जो मधुसूदन उनकी रचनाओं को मधुप नाम से ये छापा करते थे, ये भी एक अच्छी चीज सामने आती है। इनका प्रिय छंद हमने भी पढ़ा था, हरिगीति का बादशाह कहा जाता है। और गुप्त की, मैथिली शरण गुप्त की सबसे बड़ी विशेषता क्या बताइए रामचंद्र शुक्ल ने, वो भी देखिए आप, कि उत्तरोत्तर बदलती हुई भावनाओं और परिवर्तन को ग्रहण करते चलने की शक्ति, ये सबसे बड़ी। कैसे, इस पर चर्चा करते हैं अपन, कैसे। देखो ये ब्रज भाषा में लिख रहे थे, ब्रज भाषा में रसिकेंद्र बनने का प्रयास कर रहे थे, है ना। लेकिन जैसे जैसे इन्होंने देखा कि समय बदल रहा है, लोगों की भावनाएं बदल रही है, तो परिस्थितियां बदल रही है, इन्होंने लोगों की जन जन की भावनाओं के अनुरूप जो है अपने साहित्य लेखन में भी परिवर्तन किया। तो गुप्त की सबसे बड़ी विशेषता है उत्तरोत्तर बदलते हुए भावनाओं और परिवर्तन को ग्रहण करके चलने की शक्ति। फिर रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि MSG Hindi भाषी जनता के प्रतिनिधि कवि, ये बहुत बड़ी बात है। जैसे हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि भूषण को कहा जाता है, वैसे ही हिंदी भाषी जनता के प्रतिनिधि कवि जो है वो किसे कहा जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको बारे में भी आप जरूर जरूर ध्यान रखें। वो कहा जाता है मैथिली शरण गुप्त को, है ना। तो ठीक है, इसके अलावा ARC ने इनको गुप्त को सामंजस्यवादी कवि कहा। बिल्कुल सामंजस्य, परिस्थितियों के बीच में सामंजस्य बिठाना इनको आता था। सब्जेक्ट, विषय, भावनाओं और परिस्थितियों के अनुकूल सामंजस्य बिठाना इनको आता था। महावीर प्रसाद द्विवेदी, मैंने कहा मराठी साहित्य और रिचर्ड्स नहीं है, वर्ड्सवर्थ ही है। वर्ड्सवर्थ की कविताओं से प्रभावित थे, उनके काव्य में कहीं ना कहीं उसका प्रभाव देखा जा सकता है। इनके मैथिली शरण गुप्त को सामंजस्यवादी कवि कहा जाता है, और अभी हम पढ़ के आए थे इनको युग कवि किसने कहा है? युग कवि कहा है वासुदेव शरण अग्रवाल ने। तो राष्ट्र कवि किसने कहा है? तो राष्ट्र कवि कहा है महात्मा गांधी ने, है ना। मौलिक ग्रंथ बोले जाते हैं, इनके लगभग 40 के आसपास ग्रंथ हैं। दो महाकाव्य हैं। अब यहां पर थोड़ी दिक्कत आती है कि कुछ किताबें जो है वो जय भारत को मानती है और कुछ किताबें द्वापर को मानती है, ठीक है ना। बाकी मेरे हिसाब से इसमें जय भारत सही होना चाहिए, जय भारत। ये द्वापर आप देखो, एक ऑथेंटिक किताब में द्वापर भी लिखा हुआ है। बाकी मैंने मेरे नोट्स में पहले भी जय भारत था और अब भी जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि ये मेरा गलत लिखा हुआ है। ये जय भारत और साकेत दो ही हैं जहाँ तक 99%। थोड़ा सा मुझे देखना पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। कहोगे सर आपको याद नहीं है, आप क्लास में तैयारी करके नहीं आए। कई बार मुझे राय देते हैं कि सर आप क्लास में तैयारी करके आए हो। तैयारी किस चीज़ की हूँ, मैं कोई कंपटीशन देने आ रहा हूँ। अब इस तरह की कोई जो डाउट है ना, तो ये कितना है डाउट, 1% डाउट, 1% भी नहीं आता, कभी कभार ऐसी दिक्कत आती है। तो ये डाउट आते हैं तो ये बढ़िया चीज़ है, इससे क्लियर हो जाता है। क्योंकि ये डाउट क्यों आते हैं? क्योंकि आप जब 5 किताब पढ़ोगे ना तो साहब 5 किताबों में समानता नहीं होगी। कोई एक किताब अलग बताएगी, दूसरी किताब अलग बताएगी, तीसरी फिर अलग, चौथी फिर अलग, तो दो एक किताब एक तरफ, दो किताब एक तरफ। अब मैं कोई बंटवारा करूं कि ये पांचवी किताब जिस साइड हो जाएगी मैं उसको सही मानूंगा, ऐसा तो नहीं होता ना। तो साकेत के आप लिख लेना द्वापर, ब्रैकेट में आप जय भारत कर लेना, और मेरी तरह करना चाहो तो देख लेना, क्वेश्चन मार्क लगा लेना इसके आगे, मतलब इनमें से कौन सा है। अपनी नेक्स्ट क्लास जब होगी या मान लो कोई ऑथेंटिक, इससे भी बढ़िया ऑथेंटिक प्रमाण मैं ढूंढ लूं तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। खंड काव्य 19 माने हैं, सबने 19 माने हैं। यहां पर थोड़ी सी दिक्कत थी, मैंने आपको बता दी। तो सर हम क्या माने? मेरे अनुसार जय भारत मानो, मेरे अनुसार जय भारत मानो फिलहाल, ठीक है। फिर भी मैं इसको क्लियर करके बताऊंगा आंसर। प्रथम रचना रंग में भंग 1909। इस अब रचनाओं को याद कैसे करते हैं, देखिए हमने मंजू सुमन अबलाएं नारी वो सारी याद कर ली। अब देखो मैथिली शरण गुप्त ने से पूछा गया कि रंग में भंग पड़ा था क्या? बोला नो, रंग में भंग नहीं पड़ा, रंग में भंग पड़ना ही नहीं चाहिए। और राजपूतियान की कथा है, राजपूतियान की कथा है तो राजपूती कर्नल जेम्स टॉड ने कहा था दुनिया की सर्वश्रेष्ठ जातियों में से एक है जिसने सबसे ज्यादा बलिदान दिए हैं, है ना, इस भारत भूमि की रक्षा के खातिर। जो क्षत्रिय, राजपूती नहीं मतलब क्षत्रिय यूं कह सकता हूं मैं, तो सबसे ज्यादा बलिदान देने वाली जाति, क्योंकि आज सबसे ज्यादा संघर्ष जो है वो राजस्थान के वीरों ने ही किया है। पूरे भारत में अगर देखा जाए सबसे ज्यादा संघर्ष करने वाले जो हैं वो राजस्थानी हैं, और इसीलिए राजस्थान का इतिहास बड़ा गौरवमय है। कहते हैं यहाँ की माटी जो है वो वीरों को जन्मदात्री है। यहाँ की पूरे भारत में सब सर्वाधिक जन्म वीरों की जन्मदात्री राजस्थानी माटी है, है ना। तो रंग में भंग पड़ा था क्या? बोला मजाल है जो राजस्थान की माटी में रंग में भंग पड़ जाए, राजपूतियान में कभी रंग में भंग नहीं पड़ती। 1909 जयद्रथ का वध वध the the 10 10 वध the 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 दस वद दस वद दस वद दस। भारत भारती नहीं, भारत भारती, भारत भारती, इसको क्या याद करोगे? भारत भारती। सर ऐसे क्यों याद करें हम? क्योंकि हमने भक्ति काल में छुंदरदास को 696 में जन्म, 6 छुंदरदास, 6 श्रृंगार विलास, 696 में जन्म, श्रृंगार रस का विरोधी पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? इसी तरह से भारत भारती 12 में आई थी। इसमें भारतवर्ष के अतीत और गौरवगान का वर्णन है। भारतवर्ष के अतीत और गौरवगान मतलब भारत क्या था ये आप है ना, अभी ठीक खाली समय है, पेपर नहीं है, है ना, आपका पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, रुचि नहीं लग रही है, मैं कहता हूँ गूगल का इस्तेमाल करो। इस्तेमाल करके क्या है कि जैसे दिमाग में आ जाए कि भारत भारती रचना एक बार निकालो, कुछ पंक्तियाँ पढ़ो। आपको रियल बता रहा हूँ, बहुत गजब पंक्तियाँ आपको पढ़ने को मिलेगी पूरे काव्य में, और इससे आपकी काव्य में रुचि भी जागृत होगी। प्लस आपका जो 10 मिनट आप अगर इसको दोगे ना, तो वो 10 मिनट आपके काम आएंगे, बजाय इसके कि हम रील्स देखते रहते हैं, चल रही है चल रही है, रुक ही कौन नहीं। इसकी सबसे बड़ी बीमारी है, रुकती नहीं है, चलती जा रही है एक के बाद। और ये एक ऐसी चीज़ है जो 1.5 GB data ख़त्म कर देती है। तो रील्स की बजाय तो आप, मैं तो ये बताता हूँ, कई बार मेरे हाथ भी लग जाता है ना मोबाइल, वह चाल पड़े मोबाइल, फिर वो रुकने नाम ही कौन ले, शताब्दी एक्सप्रेस की तरह। तो 1912 भारत भारती भारतवर्ष के अतीत का गौरव गान है। पिछले सिलेबस के अंदर 11वीं के अंदर, 11वीं क्लास के अंदर अनिवार्य हिंदी के अंदर शायद मैथिली शरण गुप्त का एक पाठ लगता था, उसमें पहले की नारियां कैसी होती थी, वर्तमान की नारियां कैसी है, पहले के लोग कैसे होते थे, सुबह सुबह उठकर मंदिर जाया करते थे, उनकी क्या दिनचर्या थी, आज के लोगों की क्या दिनचर्या, बहुत बढ़िया कविता लिखी हुई थी। ऐसी कविताएं सिलेबस से नहीं हटानी चाहिए, लेकिन फिर भी सिलेबस आजकल क्या है, राजनीति से प्रभावित होता है, तो सिलेबस हट जाता है, तो पर अच्छा सिलेबस लगना चाहिए। भारत भारती की सफलता अथवा लोकप्रियता खड़ी बोली की विजय पताका सिद्ध हुई। बिल्कुल, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने खड़ी बोली को जो स्थान दिलाने का प्रयास किया था वो मैथिली शरण गुप्त की रचना भारत भारती ने दिला दिया, क्योंकि अब जो है वो खड़ी बोली हिंदी जन जन तक पहुंच गई और लोग जो है वो हिंदी में कविताएं पढ़ने के शौकीन हो गए। तो भारत भारती की सफलता जो है वो लोकप्रियता जो है वो खड़ी बोली की विजय पताका सिद्ध हुई, अच्छी बात है। पंचवटी 25 में वध हुआ था, 10 में रंग में भंग 9, झनकार झनकार 29 जो है 1929 में जो है झनकार है ना, दोनों झनकार किसने की? दोनों ने की। तो दोनों झनकार दोनों, मैं आपको सारी बिना देखे बोल के बता दूंगा, आपको लगता है कि ऐसे याद नहीं होती, मैं सारी की सारी बोल के बता सकता हूँ। बात करें सा के केत कत्ती, साकेत 31, साकेत 31 है ना। तो रामकथा पर आधारित महाकाव्य है, आप जानते हैं। नगेंद्र ने इसको जनवादी काव्य कहा है। नगेंद्र ने इस साकेत को जनवादी काव्य कहा है। जनवादी काव्य इसलिए भी कहा है क्योंकि कहीं ना कहीं ये, हाँ यहीं से वो स्टार्ट हो जाता है बात। ये आप देखिए साकेत का जो स्रोत है, मैं बताऊंगा, जनवादी काव्य पर आऊंगा बस। रविंद्रनाथ टैगोर ने एक लेख लिखा था काव्य की उपेक्षिताएं। क्या लिखा था? काव्य की उपेक्षिताएं। लेकिन क्या काव्य की उपेक्षिताएं लिखने मात्र से सब कुछ हो गया? नहीं। काव्य की उपेक्षिताएं लिखा, फिर क्या हुआ, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने भुजंग भूषण भट्टाचार्य नाम से एक इससे मतलब एक निकाला और उर्मिला विषयक उदासीनता नाम से निबंध लिखा। क्या नाम निबंध लिखा था? उर्मिला विषयक उदासीनता। सबसे पहले रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था काव्य की उपेक्षिताएं, उसमें केवल उर्मिला नहीं थी और भी थी, है ना, केवल उर्मिला नहीं थी और भी थी। तो काव्य की उपेक्षिताएं लिखा। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने छदम नाम से, भुजंग भूषण भट्टाचार्य नाम से लिखा था उर्मिला विषयक उदासीनता। उसे पढ़कर ये प्रेरित हुए और इन्होंने जो है एक साकेत लिखा जो अमर हो गया, यूं कह सकते हैं। रामकथा पर आधारित है, जनवादी काव्य है। क्या है? जनवादी काव्य डॉक्टर नगेंद्र, क्योंकि इसमें उन मतलब एक तो ये जन जन तक पहुंचा, क्योंकि भारत भारती के बाद में जो भी काव्य लिखा वो जन जन तक पहुंचा। प्लस ये साकेत जो है, साकेत कहते हैं ये पाली भाषा का शब्द है, पाली भाषा का शब्द है साकेत, और इसका अर्थ होता है अयोध्या। और आप जानते हैं हमारी जो हमारा जन है, हमारा जो आसपास के जो लोग हैं वो कितने स्पिरिचुअल हैं, आध्यात्मिक हैं, है ना। ईश्वर के नाम पे जो है हम कुछ भी कर सकते हैं। और वैसे भी कहा जाता है कि हिंदुस्तान के अंदर शिक्षा और धर्म के नाम पर जितना धंधा हो रहा है उतना और किसी के नाम पर नहीं हो रहा है। शिक्षा और धर्म जो दोनों यहाँ रखने के विषय हैं, लोगों ने इसको नाजायज़ धंधा बनाने का प्रयास करें और उसी कारण जो है आज सरकारें कितनी भी प्रयास कर ले निःशुल्क शिक्षा को लेकर, लेकिन वास्तव में जो है वो शिक्षा अभी तक भी पहुंच नहीं पा रही है जो होना चाहिए, है ना। तो वही चीज़ है, हम लोग धर्म में पे क्वेश्चन मार्क उठा देंगे, ये गलत है वो गलत है। क्या एक मैंने सुना था अभी जब विवाद चलते हैं, कहते हैं धर्म जो है, धर्म क्या है, रूल्स है, नियम है। मेरा ये व्यक्तिगत विचार है, रूल्स है, नियम है। नियम क्या है? अगर आप सुबह सुबह प्रातः उठ के मंदिर जाते हो, आपका ये नियम है, यही तो आपका धर्म कहलाया। आप सुबह सुबह उठ के आराधना करते हैं सरस्वती माता की और पढ़ने बैठते हैं 1 घंटे, ये आपका धर्म है। आप जो है अपने माता पिता की सेवा कर रहे हो, यही आपका धर्म है। तो हमारा कर्तव्य, हमारा धर्म, ये सब एक ही चीज़ है, है ना। तो जनवादी काव्य है क्योंकि जन जन तक पहुंचने वाला काव्य था और एक जनता में जो है मतलब एक अच्छा मैसेज देने वाला जो काव्य था वो साकेत था।
और इसके साथ में भी मतलब जन जन का जो प्रेरणा स्रोत है, त्याग की भावना जो लोगों ने पढ़ा तो जो, मतलब ये हृदय तक पहुंचने वाला एक काव्य था, जनवादी काव्य। डॉक्टर नगेंद्र ने कहा कुल 12 सर्ग हैं। नौवां सर्ग बड़ा मार्मिक है क्योंकि उर्मिला का विरह, उर्मिला के विरह का सबसे बड़ा सर्ग जो है वो इसी में, नौवें सर्ग में। ये अपने सिलेबस में भी लगता है फर्स्ट ग्रेड में, आप याद रखना, ये सारी चीजें काम की है, अपने आपको याद भी है, है ना। तो क्या नाम है, हाँ, तो ये हो गया उर्मिला के विरह का सबसे बड़ा सर्ग है। आठवें सर्ग में जो है वो केकई का पश्चाताप है। आठवें सर्ग में क्या है, केकई का पश्चाताप देखने को मिलता है, साकेत का अर्थ अयोध्या है। और साथ में जो 12वां सर्ग है, इस 12वें सर्ग में यूं कह सकते हैं उर्मिला और लक्ष्मण का मिलन है। उर्मिला और लक्ष्मण जो है उनका मिलन जो है वो किसमें, भाई पिक्चर के एंड में ही होगा। मिलन कहाँ होगा, पिक्चर के एंड में ही होगा। लेकिन अगर पूछा जाए कहाँ कहाँ जो है ये मिलते हैं, किस किस सर्ग में इनका थोड़ा बहुत आपको मिलन वर्णित है, तो आप यूं कह सकते हैं प्रथम, पहले में, आठवें में, नौवें में और 12वें में, तो अंतिम जो है लास्ट 12वें सर्ग के अंत में, ये चार सर्ग हैं जहां पर इनके मिलन का वर्णन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। और मैं फिर बता दूं, नौवां सर्ग तो इसकी जान है, साकेत की पूरी जान जो है वो नौवां सर्ग है। इस बार जो पिछली फर्स्ट ग्रेड में जो प्रश्न आया था ना, वो भी नौवें सर्ग में से ही आया था, जहां तक मुझे याद है वो भी नौवें सर्ग में से आया था। सर्वाधिक मार्मिक सर्ग जो है वो यही सर्ग है। क्लियर बात है। राम काव्य का दूसरा स्तंभ है ये, राम पर लिखा गया दूसरा बड़ा महाकाव्य है। और दूसरा बड़ा महाकाव्य मतलब जनता तक पहुंचने वाला दूसरा सबसे बड़ा महाकाव्य कहा जा सकता है। वैसे तो कईयों ने लिखने का प्रयास किया, दूसरा बड़ा महाकाव्य। यह नारी चेतना युक्त काव्य, बिल्कुल इसका नाम ही साकेत, और आप जाने उर्मिला विषय मतलब उर्मिला को लेकर लिखा गया है, तो ऑब्वियसली ये नारी चेतना युक्त काव्य है। नंददुलारे वाजपेयी ने साकेत महाकाव्य ही नहीं, आधुनिक हिंदी का युग प्रवर्तक महाकाव्य। मैं कहता हूं छोरों छप जाएगा, सभी से मैं कह रहा हूं ये परिभाषा छप जाएगी पेपर में कि साकेत महाकाव्य ही नहीं, आधुनिक हिंदी का युग प्रवर्तक महाकाव्य है। जो खड़ी बोली हिंदी आधुनिक युग है उसका युग प्रवर्तक महाकाव्य कहा जा सकता है। समझ गए आप बात। नगेंद्र कहता है कि रामचरितमानस, नगेंद्र कहते हैं कि रामचरितमानस के पश्चात हिंदी में राम काव्य का दूसरा स्तंभ साकेत ही है। साकेत को राम काव्य का दूसरा स्तंभ माना जाता है, लेकिन राम काव्य का दूसरा स्तंभ माना किसने है? वो माना है डॉक्टर नगेंद्र ने। किसने माना है? डॉक्टर नगेंद्र ने। साकेत एक अध्ययन नाम से आलोचना भी की है नगेंद्र ने, एक आलोचनात्मक ग्रंथ लिखा है साकेत एक अध्ययन।
इनको 31 में लिखा था और 1936 में साकेत पर मांगला प्रसाद पारितोषिक पुरस्कार भी मिला हुआ है, ठीक है ना। मंगला प्रसाद पारितोषिक भी मिला 1936 में। भारतेंदु के समय में स्वदेश प्रेम की भावना का स्वर, जो स्वर मिलता है भारतेंदु के समय स्वदेश प्रेम की, भाई भारतेंदु के समय स्वदेश प्रेम स्टार्ट हो गया था, तो भारतेंदु के समय जो राष्ट्रभक्ति देखने को मिलती है, अब उसका विकास हमें भारत भारती में देखने को मिलता है। जिस देशभक्ति का, जिस राष्ट्रभक्ति का पूर्वाभास हमें भारतेंदु में होता है, भारतेंदु युग में होता है, अब वो अपनी विकसित रूप में, भारत भारती तो विजय पताका सिद्ध हुई थी आप जानते हैं, तो उसका विकसित रूप, देशभक्ति का विकसित रूप आपको भारत भारती में मिलता है। सीधा प्रश्न आ जाए ना तब भी याद रखना, देशभक्ति का सबसे विकसित रूप जो है वो आपको भारत भारती रचना में मिलेगा। अब तक आप कौन सी रचना पढ़ के आए? रंग में भंग 9, जयद्रथ 10, भारत भारती 12, पंचवटी 25, 29 में जनकार, है ना। अभी हम और भी पढ़ेंगे। ये देख लीजिए आप लोग, 1917 में जो है वो क्या है अपने किसान है, सिद्धराज जो है 1936 में है, नहुस जो है वो 1940 में है, है ना, नहुस जो है 1940 में है। लेकिन फिर यहाँ आते हैं, यशोधरा जो है 1932 में है, यशोधरा 1932 में है, हाँ यशोधरा 1932 है। इसमें गौतम बुद्ध के गृह त्याग की घटना है। 1936 में एक रचना लिखी हुई है द्वापर, आप इसको यूं पढ़ सकते हो छापर, चूरू वाला छापर नहीं है, छापर, छापर पढ़ोगे तो आपको 36 याद रहेगा। तो द्वापर छापर, द्वापर छापर, द्वापर को छापर पढ़ें 36 याद रहेगा। यशोधरा और एक रचना और है, मैं भूल रहा हूँ शायद, मुझे याद नहीं आ रही, शायद कहीं ना कहीं वो चूक ना जाए। यशोधरा एक और है, आप में से कोई कमेंट करके, लेकिन कमेंट तो मैं बाद में देखूंगा, मेरे दिमाग से निकल गई दोस्तों। रचना इस तरह से है, जो रचना है ना वो ये यशोधरा तो है 1932 में, एक रचना है जो 1923 में है, वो भी कोई नारी के नाम पर है, वो कौन सी रचना है आगे देखेंगे थोड़ा सा, यहां पर देखते हैं कोई मिल जाए। यशोधरा नहीं, यहां पर नहीं, शकुंतला, शकुंतला बिल्कुल, शकुंतला रचना का जो सन है वो आप देख सकते हैं अपने नोट्स में, एक बार देखना कहीं मिस नहीं हो गया हो, मैंने लिखा था 100%, नोट्स में कहाँ लिखा हुआ है नहीं मिल रहा मुझे। शकुंतला दोस्तों मुझे नहीं मिली है रचना, लेकिन जहां तक मैं निश्चित हूं जहां तक मेरे मैट्रिक के अकॉर्डिंग याद कर रहा हूं, जहां तक कैसे बताता हूं आपको, कैसे याद है कि शकुंतला जो है वो 2 3 2 3 करते आई थी और यशोधरा 3 2 3 2 करते चली गई, ये अपोजिट है। इस तरह से मैंने ट्रिक बना रखी थी कि शायद शकुंतला है, एक बार चेक जरूर कर लेना, है ना, वरना आज थोड़ा सा क्या है कि मैंने पहले एक बार देखा नहीं, वरना मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, इस कारण से थोड़ी सी, वरना देखो सन भी नहीं लिखे हुए हैं तो वरना मैं ऐड कर देता हूं ताकि आपको सारा कुछ लिखा हुआ मिल जाए। तो यशोधरा 3 2 3 2 है और शकुंतला 2 3 2 3 है। 100% मेरा जहां तक विचार है 1923 में शकुंतला वाली रचना है, है ना। और ट्रिक्स होती है ना वो मैं इसीलिए बोलता हूँ कि थोड़ा ये ट्रिक नहीं है बल्कि लिंक जो करके मैं याद करता हूँ ना, और आपको भी जो याद करके बताता हूँ, इसीलिए कहता हूँ पढ़ो वैसे हमने पढ़ा जैसे, तो उससे क्या है मुझे माना कि याद नहीं आई कि कौन सी, लेकिन मुझे ये जरूर याद आ गया कि इसके अपोजिट में मैंने एक रचना को याद रखा था और वो इसका एकदम उल्टा 3 2 और ये 2 3। तो इस तरह से आप भी याद किया करो। जय भारत, भारत 52 में, भारत 52 में, भारत भारती 12 में और भारत जो है 52 में है। इसमें महाभारत की कथा का प्रसंग है। मार्क्स की पुत्री जैनी पर भी इन्होंने काव्य लिखा था। मार्क्स जो कार्ल मार्क्स था उनकी पुत्री जैनी थी, उन पर भी इन्होंने कविता लिखी थी। विष्णु प्रिया 57 में, इसको याद करना बड़ा सरल है। विष्णु जो है वो है 5 साल का और जो प्रिया है वो 7 साल की है, इसको यूं याद कर सकते हो। तो विष्णु प्रिया 1957 में, यहाँ लड़का छोटा है लड़की बड़ी है, विष्णु प्रिया 5 7, है ना। अन्य रचनाओं में किसानों से पंगा लेना खतरे की बात है। आप जानते हैं कि अभी काफ़ी समय पहले किसानों से कोई भी सरकार पंगा लेगी तो खतरे का काम है। तो किसान 1917, सिद्धराज जो है 1936, और नहुष नाटक तो इनका बहुत प्रसिद्ध नाटक है, आप सभी जानते हैं, जो कि 1940 में है, और सिद्धराज जो है 1936 में है। फिर आता है गुरुकुल। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि गुरुकुल जो है इस रचना का सन, तो कई बार देखो सारे रचनाओं का सन याद नहीं रहते हैं, फिर भी आपको कोई रह जाए तो आप देख लेना। बाकी किसान का 17, लेकिन थोड़ा सा याद नहीं रहता है, मैं आपको क्लियर बताऊं, क्योंकि हर चीज़ है वो रिवीजन मांगती है, चाहे रिवीजन आप हो मैं हूं, कोई भी अगर रिवीजन नहीं करेगा तो ऑब्वियसली वो भूलेगा, तो हमें भूलना नहीं है। अन्य रचनाएं किसान, सिद्धराज, नहुस 40 और गुरुकुल जो है 1928। अब ये इंपॉर्टेंट रचनाएं सारी बता दी, ये इंपॉर्टेंट रचनाएं जो है वो मैंने आपको सारी बता दी। बाकी तो आप जितना पढ़ना चाहते हो पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ, उसमें कोई अंत आएगा ही नहीं, है ना। अब जैसे जय भारत है, जय भारत महाभारत की कथा तो है ही, ये जो जय भारत है ये महाभारत की तो कथा है ही, लेकिन साथ में इसमें आपको ये भी बता दूं, इस जय भारत में हिंदू संस्कृति का स्वच्छ वर्णन किया गया है।
हिंदू संस्कृति का वर्णन, मतलब हिंदू संस्कृति कितनी श्रेष्ठ है उसके बारे में इन्होंने बताया है, है ना। और मतलब एक जो रचना है जयद्रथ वध, उसके बारे में बता देता हूँ। ये जो आप नाम देख रहे हो ना, नाम के अनुरूप ही रचना है, नाम के अनुरूप ही रचना है ये रही। तो नाम के अनुरूप रचना कैसे है इसमें, मतलब राष्ट्र के लिए एक नवयुवक का बलिदान है इसमें, इसीलिए इसका नाम रखा गया जयद्रथ वध नाम रखा गया है। राष्ट्र की बलिवेदी पर प्राणों का उत्सर्ग करने वाला जो नवयुवक है उसका चरित्र चित्रण इसमें देखने को मिलती है। और जो अभी लास्ट में आई थी, सॉरी ये तो अगली क्लास का आ गया, हाँ ये अब ये जो अनद्य है, अनद्य ये और एक इनकी एक और रचना है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, कुणाल गीत। इन दोनों रचनाओं में क्या है, बौद्ध संस्कृति देखने को मिलती है। क्या मिलती है? बौद्ध संस्कृति जो है उसका चित्रण हुआ है। कुणाल गीत और अनद्य में बौद्धकालीन संस्कृति की छटा दिखाई देती है, है ना। इसी तरह से इनकी एक रचना और जो यहाँ नहीं लिखी हुई मैं वही लिख रहा हूं। एक रचना है दोस्तों विकट भट्ट, ये इंपॉर्टेंट रचना जो है ना वो लिखी हुई है, फिर भी कोई रह गई है तो मैं बता देता हूं। इसमें एक जोधपुर के राजपूत सरदार जो है उसकी वीरता का वर्णन किया गया है, है ना। उनकी वीरता का वर्णन, राजपूत सरदार की जो है वीरता की काव्य गाथा है, काव्य गाथा। तो आप ये थोड़ा सा ध्यान रखना, विकट भटवाड़ा भी आप लोग ध्यान रखना, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट रचनाओं में से एक रचना कही जाती है, ठीक है। कुणाल गीत 1942, कुणाल गीत 1942। अब ये देखो अंजलि और अर्घ्य जो रचना है वो गांधी के जीवन से संबंधित है, है ना। राम से संबंधित साकेत पंचवटी प्रदक्षिणा है। द्वापर को कृष्ण संबंधी भी कहा जा सकता है या पुराणों पर आधारित रचना भी कहा जाता है। भाई कृष्ण का उल्लेख भी तो पुराणों में हो रखा है, तो कृष्ण संबंधी है या पुराणों पर आधारित है। वैष्णव भक्ति संबंधी है विष्णु प्रिया, अभी हम याद करके आए, सन क्या है इसका 57 है, 57 है, है ना। यशोधरा अभी हम याद करके आए 32 में है, याद करके आए नहीं। और यशोधरा में भी भाई बौद्ध मत है, अनद्य में भी बौद्ध मत है। इसके अलावा जो है कुणाल गीत जो है उसमें भी क्या है, बौद्ध मत है। तो ये आपको याद रहना चाहिए, फिर आप भूल गए तो गड़बड़ी। अब जैसे ये अंजलि और अर्ध्य है ना, ये भी क्या है, गीति नाट्य है। इसके आगे भी लिख लेना क्या है, ये गीति नाट्य है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं और इंपॉर्टेंट चीजें भूले वहीं गए काम से, इसलिए इंपॉर्टेंट होने के कारण आप इसे जरूर जरूर याद रखो, ठीक है। और काबा और करबला जो है वो इस्लाम से संबंधित है। एक और है अर्जन और विसर्जन, ये भी जो है इस्लाम मुसलमानों से संबंधित रचना है, काबा और करबला, अर्जन और विसर्जन, ठीक है। और इसके अलावा जयद्रथ वध, नहुष, शकुंतला, जय भारत और तिलोत्तमा, ये सारी रचनाएं किससे संबंधित है? ये महाभारत से संबंधित रचनाएं कही जाती है। किससे संबंधित है? महाभारत से संबंधित रचनाएं हैं। तो अब इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि मैथिली शरण गुप्त में कुछ ऐसी चीज बचती है जो आपको मैंने नहीं बताई हो। और अब ऐसे तो देखो हम भाई, एक कवि जिसका 30 सालों का कैरियर है, है ना, 30 साल का कैरियर है, अगर हम कहीं तो एक कवि पर आपको पता है एक पुस्तक लिख देते हैं पूरी, तो आप इतना डीप तो जाना नहीं है अपने को। पेपर में आने लायक जो मसाला है कि क्या पेपर में आ सकता है, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। किस रचना के बारे में क्या पूछ सकता है, गांधी के जीवन से संबंधित कौन सी है, हिंदू राष्ट्र की जो हिंदू संस्कृति का वर्णन कहाँ पर है, बौद्धकालीन ग्रंथ कौन से हैं, किस रचना में जोधपुर के एक योद्धा का वर्णन विकट भट्ट में है, या फिर एक नवयुवक के बलिदान को प्रेरित करती हुई रचना कौन सी, जयद्रथ वध है, है ना, जय भारत। तो ये सारी चीज़ें आपको बता दी। और आगे भी जब क्वेश्चन आएंगे तो उन क्वेश्चन की इस बार मैं हमेशा आपको पता है कि 150-150 क्वेश्चन के पेपर लेता हूँ। इस बार जो साहित्य प्रश्नोत्तरी व्याकरण प्रश्नोत्तरी शुरू होगी उसमें अधिकतम 40 क्वेश्चन होंगे। 40 क्यों ले रहा हूँ? क्योंकि एक एक ऑप्शन की व्याख्या करूंगा इस बार, मैंने ये सोच रखा है, ताकि क्वेश्चन की व्याख्या हो जाती है ना, तो फिर आप लोग जो है बढ़िया तरीके से समझ पाओगे। एग्जाम आएगा तब तो अपन प्रैक्टिस में सीधे क्वेश्चन लेंगे ज्यादा से ज्यादा। अभी अपने पास समय है कि अपन व्याख्यात्मक पढ़े थोड़ा सा। और हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन जिन्होंने डाउनलोड कर लिया बड़ी बात है, हिंदी पॉइंट डाउनलोड करें बढ़िया तरीके से। और मैं यही कहूँगा आगे भर्तियों का एक जमघट आएगा, थोड़ा सा समय लग सकता है, जमघट आएगा, इसलिए बार बार आपको पैसे न लगाने पड़े, इसलिए आपसे कह रहा हूं कि हिंदी संपूर्ण कोर्स वाली जो है वो लें। फिर भी किसी को लगता नहीं मुझे केवल सेकंड ग्रेड लेनी है या मुझे केवल फर्स्ट ग्रेड लेनी है, तो वो सेकंड ग्रेड या फिर फर्स्ट ग्रेड उनमें से कोई एक ले ले। बाकी नेट दो बार नेट होगी तब तक वो जो ये इस पे जो कोर्स आप परचेज करने जा रहे हो, ये इसकी वैलिडिटी के लिए पूछते हैं मुझसे कि सर वैलिडिटी क्या रहेगी। मैं कहता हूँ इसकी वैलिडिटी जो है, कौन कौन से कोर्स की बात कर रहा हूँ, जो अभी सेकंड ग्रेड का है, SCHOOL LECTURER व्याख्याता का है, नेट वाला कोर्स है, या फिर हिंदी संपूर्ण कोर्स नाम से है जिसमें सारे के सारे साथ में आ जाए, इसकी वैलिडिटी जो है वो RPSC एग्जाम जब तक नहीं होते, यानी टिल एग्जाम, टिल एग्जाम मतलब एग्जाम तक रहेंगे। और अधिकतम टिल एग्जाम है, कौन से exam? School lecturer RPSC, second grade RPSC। और मान लो एग्जाम पहले हो जाते हैं कि भाई अगस्त में एग्जाम हो गए, तो ये रहेंगे 2024 मार्च तक रहेंगे, जब तक नेट का पेपर नहीं हो जाता। तो मैं जल्दी से हटाऊंगा नहीं, आप टेंशन क्यों लो, मेरे पास कोर्स है। आप पिछली बार भी कईयों ने रिक्वेस्ट की थी कि सर थोड़ा सा संस्कृत विभाग के पेपर आ रहे हैं, कोर्स मत हटाना, मैंने हटाए नहीं थे। आप में से कई इसके गवाह हैं, कुछ एक्स सर्विसमैन थे, मैंने हटाया नहीं था। तो आप निश्चिंत रहो, अपने हटाएंगे नहीं, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर और शुभ रात्रि।